Siang Verse news में मैडम आपको स्वागत करता हूँ। तो अरुणाचल का जनता का डिमांड के हिसाब से आपसे मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा। तो सबसे पहले आपका जो पार्टी है, आ, आपका गण सुरक्षा पार्टी, स्टेट का अरुणाचल का प्रेसिडेंट है, तो आपका
प्रेसिडेंट कोई और है, आप पूछिए।
आपका मैनिफेस्टो, आपका पार्टी का मैनिफेस्टो सब जानना चाहता है public.
Thank you so much Siang bars, यहाँ आके कवरेज करके और सवाल कर देने के लिए। हाँ, सबसे पहले क्लियर कर दूँ, गण सुरक्षा पार्टी का मैं प्रेसिडेंट नहीं हूँ। पहले मुझे प्रेसिडेंट दिया गया था, लेकिन बाद में आफ्टर टू मंथ्स मैंने उसको चेंज किया है। तो मैं गण सुरक्षा पार्टी का मैं स्पोक्स पर्सन हूँ नेशनल लेवल का। स्टेट का प्रेसिडेंट मेरा हमारा एडवोकेट लिखा तागू सर जी है, वो मैं क्लियर कर रही हूँ। और दूसरा बात, पार्टी का मैनिफेस्टो अभी तक हम लोगों ने, क्योंकि इलेक्शन का डेट नोटिफाई नहीं हुआ है और एमसीसी लागू नहीं हुआ है, तो मैनिफेस्टो हम इतना जल्दी मार्केट में ऐसे नहीं उतार सकते। और गण सुरक्षा पार्टी ही मेरा पार्टी है ये बोल के भी मैं अभी नहीं बोल, क्योंकि मैं अभी तक वहाँ से ऑफिशियली टिकट भी लेने नहीं गया, पार्टी का टिकट। पहले तो अभी हम लोग टिकट लेने जाएगा दिल्ली, तो टिकट जब हमको दिया जाएगा उसका बाद हम नॉमिनेशन जब फाइल करेगा तभी हम बोलेगा यस हम गण सुरक्षा पार्टी का ऑफिशियल candidate है और ये मेरा इलेक्शन सिंबल है बोल के आपको तब ऑफिशियली बताया जाएगा। अभी फिलअप ही नहीं किया है तो नहीं बोला जा सकता है। कल को कुछ कुछ सेक्शन में पब्लिक का ये रिजर्वेशन भी है कि गण सुरक्षा पार्टी में नहीं आना है, गण सुरक्षा पार्टी जो इसका उसका आलना फालना अलायंस है बोल के बहुत ज़्यादा मेरा वेल विशर को, मेरा सपोर्टर लोग को बहुत भटका रहा है। तो हम ये एक ऑप्शन ये भी सोचते हैं कि हम इंडिपेंडेंट भी फाइल कर सकता है अगर इतना ही ज़्यादा पार्टी से लोगों को प्रॉब्लम होने से, क्योंकि हमको पार्टी से मतलब नहीं है, हमको मेरा पब्लिक के लिए काम करना है और पब्लिक को हमसे मतलब है। It's a direct connection between public and Sheetal, there is no role of any political party.
अच्छा मैडम, कोई कोई जो आम जनता लोग कहता है कि आ, ये हमारा अरुणाचल है, ये BJP गवर्नमेंट का डोमिनेटेड है और Modi का डोमिनेट एरिया है, Modi लहर यहाँ चलता है, तो Modi को आप अगर candidate में MP उठेगा तो आप हरा पाएगा?
आपको किसने कहा कि मैं Modi का against हूँ? मैं खुद भी Modi का एक बहुत अच्छा भक्त हूँ। Modi as a prime minister of India, उसमें जो एक कशिश है, उसमें जो एक कैरिस्मेटिक पावर है, आज तक मैं सीना तोक के तारीफ करती हूँ। Modi जैसा प्राइम मिनिस्टर India को आज तक कभी मिला ही नहीं था, और आगे भी मैं तो चाहूँगी कि Modi ही प्राइम मिनिस्टर रहे। और मैं सिर्फ और सिर्फ corruption का against हूँ और करप्टेड पॉलिटिशियन का against हूँ। मैं Modi जी का against नहीं हूँ। मैं Modi जी को हराने के लिए खड़ी नहीं हो रही हूँ, बल्कि मैं उसको और ज़्यादा सपोर्ट करके और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए मैं इलेक्शन में स्टैंड करूँ। Modi कहते हैं ना corruption पे उसका ज़ीरो टॉलरेंट है, तो Sheetal भी कहती हूँ कि corruption को ज़ीरो टॉलरेंट जो Modi आप कहते हो उसको करके दिखाना चाहिए। यही है Modi, हम दोनों का मुहिम सेम है।
Thank you. मेरा कहने का मतलब BJP से तो आपका किरेन रिजिजू को टिकट दिया गया है। BJP bjpkiren Rijiju तो यहाँ उठेगा ही वेस्ट पार्लियामेंट्री एसटी असेंबली कंस्टिट्यूएंसी में, तो इसलिए आपको मैंने सवाल पूछा है। तो एक्चुअली आपका जो पार्टी है तो देश में तो ये होता है सबसे बड़ा पार्टी आपका BJP है, कांग्रेस है। इन लोग में जो आप लोग जैसे छोटा छोटा पार्टी हो तो अलायंस रखता है, तो आपका पार्टी कुछ इन लोग में अलायंस रखा है?
यही तो मैं आपको बता रही हूँ, कोई अलायंस नहीं है, पार्टी का तरफ से एक एमपी नहीं है, एक एमएलए नहीं है, तो अलायंस कहाँ से होगा? टेक्निकल बात आपको भी समझना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि मैं अभी भी ओपनली बोल रही हूँ कि यही जीएसपी से ही लड़ूंगी, ये भी मेरा अभी तक ऑफिशियल, अ, मतलब स्टैंड नहीं है, क्योंकि पब्लिक का सेंटिमेंट्स को मैं रीड कर रही हूँ। अगर public, majority of the public नहीं चाहेगा कि जीएसपी से म-, अ, मत लड़ो सोचेगा, तो हम जीएसपी से भी नहीं लड़के, बट इंडिपेंडेंस से ही हम, आप अभी जो थोड़ा देर पहले बोले ना किरण साहब BJP से लड़ रहे क्योंकि उसको टिकट दिया गया है, ऑब्वियस सा बात है, सिंस फ्रॉम ट्वेंटी इयर्स उसको BJP टिकट दे रहा है, आगे भी तो उसी को देंगे, किसको देंगे ना, तो उसको दिया गया होगा, BJP ने अपना, पार्टी ने अपना काम किया होगा, उससे मुझे कोई आपत्ति नहीं है। मुझे Modi जी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बल्कि Modi जी की तारीफ करती हूँ। मुझे इवन मैं इतना हर मीडिया में कहती हूँ, मुझे कांग्रेस पार्टी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे BJP पार्टी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे प्रॉब्लम है मेरे अरुणाचल में चल रहे corruption से मुझे प्रॉब्लम है। और corruption को ख़त्म करने के लिए मुझे अगर मेरे अरुणाचल के माता पिता लोग चुनकर इस बार लोकसभा का सांसद बनाता है तो जाकर के अरुणाचल के हित के लिए कौन सा सरकार क्या योजना बनाता है, मैं उसी सरकार को देख करके समर्थन दूंगी।
Thank you. अब तो Arunachal Pradesh का ये सोशल एक्टिविस्ट भी है और आपका लीडर तो आज है, तो जनता आपसे एक मैसेज, स्पेशली हमारा, अ, थर्टी टू रुमगोंग आपसे एक मैसेज मैंने जानना चाहता है, आपका क्या मतलब एडवाइस?
देखिए थर्टी टू रुमगोंग अभी तक मैं वहाँ प्रैक्टिकली पहुँची नहीं, बट, अ, वर्चुअली मैं हमेशा कनेक्टेड हूँ, सोशल मीडिया के माध्यम से, व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से या फेसबुक से कनेक्टेड रहती हूँ, और भी बाय कॉल से भी बहुत सारे अन्य आबो लोग से कनेक्टेड रहती हूँ, अच्छी लोग से, बुबुंग लोग से, भाभी लोग से। तो अभी एक बार इलेक्शन डेट नोटिफाई होने दीजिए, फिर आप लोग मुझे वहाँ पे रुमगोंग वाले मुझे बुलाइए। जैसे आज मेरा Gangkak फैमिली ने मुझे जस्ट एक कर्टसी विजिट के लिए बुलाया है, तो उस समय रुमगोंग वाले मुझे इलेक्शन के लिए बुलाइए। आज तो Gangkak में इलेक्शन के लिए नहीं बुलाया, इन लोगों से भी रिक्वेस्ट कर रही हूँ, इलेक्शन डेट आने के बाद मुझे एक बार इलेक्शन के लिए भी बुलाइए, फिर मैं दोबारा तब ऑफिशियल candidate बन के आऊँगी, तब मैं पॉलिसी और प्रोग्राम के ऊपर मैं बात करूँगी। तो रुमगोंग वालों से मेरा अपील है कि मुझे प्लीज़ इलेक्शन डेट नोटिफाई होने के बाद आप लोग मुझे एक बार बुलाइए, अपनी बेटी को, अपनी बहन को, और मेरे लिए आप लोग दुआ कीजिएगा कि आपकी बेटी, आपकी बहन आपके लिए कुछ कर सके, आपके लिए स्टैंड कर सके, आपके भलाई के लिए भारत सरकार से अच्छी योजना बना करके आपका ग-, गांव तक पहुंचा सके। मैं सिर्फ पेपर में नहीं, ग्राउंड रियलिटी में पहुंचा सकूं, इसके लिए मुझे आशीर्वाद करें।
Thank you.